Bangladesh के जनरल इलेक्शंस के साथ ही यहाँ पर india out campaign start हो गई थी और boycott indian products campaign start हो गई थी और ये सक्सेसफुल campaign है। अभी तक इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आपको आ, लोगों की तरफ से पॉजिटिव रिस्पांस मिलता हुआ नज़र आ रहा है। इवन India के बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जिनका जो शेयर मार्केट है जिनकी वो गिरी है, क्योंकि डिमांड्स गिरने की वजह से bangladesh में इनकी सेल पे असर पड़ा है तो शेयर मार्केट पर भी असर पड़ा है। बहुत सारी इंडियन कंपनीज ऐसी हैं जिनके मार्केट वैल्यू के ऊपर असर पड़ा है इस campaign के बाद। लेकिन जहां पर आपको बाज़ारों के अंदर और सुपर स्टोर्स के अंदर, मॉल्स के अंदर Indian products के बायकॉट का आपको जहां पर एक सीन नज़र आता है, वहीं पे एक ऐसा एरिया है जहां पर मुकम्मल गवर्नमेंट का कंट्रोल है, दोनों मुल्कों की फ्रेंडली गवर्नमेंट्स का कंट्रोल है, लेकिन उसके बावजूद अनएक्सपेक्टेडली वहां पर india out campaign स्टार्ट हो चुकी है। बल्कि इतना सक्सेसफुल रही है वो वाली india out campaign कि शायद अब वो फैसिलिटी ही दोनों मुल्कों की सरकारें बंद कर दें। हुआ यह है कि गुज़िश्ता साल India और bangladesh ने एग्री किया था कि वो रुपी टका ट्रेड करेंगे, यानी डॉलर की बजाय। आपको याद होगा एक बड़ी मशहूर एग्रीमेंट हुई थी, इसने दुनिया भर में हेडलाइंस भी लगाई, डी डॉलराइजेशन की तरफ से एक मूव इनको करार दिया जा रहा था और कहा जा रहा था कि जी ये दोनों मुल्क जो है वो local करेंसीज के अंदर ट्रेड करेंगे। तो India समझ रहा था कि हमारे लिए बड़ा ज़बरदस्त फ़ायदा है इसमें, क्योंकि चौदह अरब डॉलर का जो बायलैटरल ट्रेड है दोनों मुल्कों का वो हैवीली टिल्टेड है India के फेवर में, क्योंकि बारह अरब डॉलर से ज़्यादा India की एक्सपोर्ट होती है bangladesh की तरफ, सिर्फ दो अरब डॉलर की एक्सपोर्ट bangladesh की India की तरफ होती है। तो India ये समझ रहा था टका रुपी ट्रेड के नतीजे में bangladesh के जो इम्पोर्टर हैं वो मज़ीद इंडियन रुपीज़ ख़रीदेंगे हमें पेमेंट करने के लिए, हमारी कंपनियों को पेमेंट करने के लिए। एज अ रिज़ल्ट जब रुपी की परचेजिंग बढ़ेगी तो हमारी करेंसी का वैल्यू बढ़ेगा और हम एक रीजनल करेंसी के तौर पर रुपी को प्रमोट कर सकते हैं और बाकी भी मुल्क देखा देखी में, जैसे बाकी दूसरे जो मुल्क रीजन के हैं वो भी Indian rupee में ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे। तो एक होप क्रिएट हुई थी, होप India के अंदर पैदा हो गई थी कि हमारी करेंसी कुछ मोमेंटम पकड़ेगी। लेकिन इतना बुरे तरीके से ये जो प्रोग्राम था फेल हुआ है कि अल अमान वल हफीज़, मतलब इसका Indian rupee को फ़ायदा तो दूर की बात है, इमेज गिरी है बुरी तरह से, क्योंकि सात महीने हो गए और सात महीने का डेटा आया है सामने, बहुत ही गंदे किस्म का डेटा सामने आया है। अगर आप इंडियन फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं ना तो शायद आप ये डेटा देखना भी नहीं चाहेंगे। सात महीने के अंदर अंदर क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस विंडो के तहत कितना ट्रेड हुआ होगा दोनों मुल्कों के दरमियान? जैसे चौदह अरब डॉलर का बायलैटरल ट्रेड है ना, तो टका रुपी ट्रेड एग्रीमेंट जो की गई थी, इतना झमेला वहाँ पर क्रिएट किया गया, अलग बैंकों में चैनल्स खोले गए, अलग वहाँ पर विंडो क्रिएट किया गया, फैसिलिटीज़ क्रिएट की गई, लोग अपॉइंट किए गए, सारा कुछ किया गया, लेकिन ख़र्चा ही नहीं निकला। आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि कितना ट्रेड हुआ होगा। अगर आप समझ रहे हैं कि दो चार सौ बिलियन रुपीज़ या दो चार सौ बिलियन टका का हुआ होगा तो आप गलत हैं। सात महीने के अंदर की जो फिगर सामने आई है ना, उसके हिसाब से चार करोड़ रुपए से भी कम का ट्रेड हुआ है दोनों मुल्कों के दरमियान इस फैसिलिटी के तहत। तो चार करोड़ रुपये मात्र, फोर करोड़ ओनली, मतलब इतना बस यही हुआ है। आ, सात महीनों में पांच भूले भटके कस्टमर्स आए जिन्होंने कहा कि यार हम इस फैसिलिटी को यूज़ करना चाहते हैं। उसमें से तीन बेचारे ऐसे थे जिनको एलसी खुलवानी थी और दो ऐसे थे जिनको एक्सपोर्ट फाइनेंसिंग करनी थी। पांच कस्टमर आए सिर्फ और सिर्फ सात महीने में। तो ये आप यूँ समझे कि महीने में एक से भी कम कस्टमर ऑन एन एवरेज। तो ये हाल हुआ है टका रुपी ट्रेड का। ये तो पहले ही दिन मैंने कह दिया था कि इसका कोई फ्यूचर नहीं है। India के माइंड में ये जो चीज़ है ना कि इससे रुपी स्ट्रांग होगा तो bangladeshi जो इम्पोर्टर है वो रुपी ख़रीदेंगे, इट्स नॉट गोना हैपन। यहाँ पर बहुत ही बुरे तरीके से ये फिल्म फ्लॉप हुई है, पिट गई है और Indian rupee को धचका लगा है वहाँ पे। फाइनेंशियल एक्सप्रेस रिपोर्ट कर रहा है कि India Bangladesh trade in rupee snails on seven months see Indian rupees 38.44 million और 0.46 मिलियन टर्नओवर। सिर्फ इतना ही हुआ है बस ट्रेड 0.46 मिलियन का। एक मिलियन डॉलर का भी ट्रेड सात महीने में नहीं हो सका उस मार्केट के अंदर जहां पर 14 बिलियन डॉलर का टोटल ट्रेड है। तो ये जो रुपी और टका ट्रेड है बिल्कुल फेल हो गया। कहता है कि India Bangladesh bilateral trade in rupee produces lax response from businesses as entire turnover amounts to less than half a million in nearly seven months under the currency substitution uh, arrangement, sources said. The two next door neighbors launched the much vaunted trade transaction in special rupee Nostro account on June 11, 2023 in a bid to reduce their dependency on the US dollar and strengthen regional currency and trade. But in around seven months, as on January 30, 2024, the bilateral trade between the friendly nations under the trading mechanism stood at Indian rupee 38.44 million equivalent to 0.46 million dollar. ये हाल हुआ है वहाँ पे। Bangladeshi इंपोर्टर्स ने किसी किस्म की कोई लिफ्ट ही नहीं कराई इंडियन एक्सपोर्टर्स को। उन्होंने कहा कि हम आपके रुपीज़ में करेंसी में जो है आपको पेमेंट नहीं करेंगे, हम उसी करेंसी में करेंगे जिसमें हम पहले करते चले आ रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतना ठंडा रिस्पॉन्स क्यों मिला है bangladesh से? ये india out campaign वहाँ पर कैसे स्टार्ट हो गई ऑटोमेटिकली, पहले से यानी खुद ही स्टार्ट हो गई है, तो क्यों बिजनेस कम्युनिटी के अंदर क्यों स्टार्ट हुई है? इसके दो तीन बड़े रीजंस हैं। जो सबसे बड़ा रीज़न बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि bangladesh के जो एक्सपोर्टर्स हैं ना, उनको रॉ मटेरियल भी इंपोर्ट करना होता है और रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने के लिए उनको India का रुपया नहीं डॉलर चाहिए, तो लिहाजा वो रिलेक्चुएंट हैं, इस फैसिलिटी को इस्तेमाल करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। तो उन्होंने अपना पुराना तरीका ही अडॉप्ट किया हुआ है जो कि वो शुरू से ही फॉलो करते हुए चले आ रहे हैं। फाइनेंशियल एक्सप्रेस मजीद कहता है कि a country could do import in rupee to the volume that it exports, but exporters need to import raw materials from various destinations in dollar to make their finished goods, so they seem to be reluctant in using the platform. अच्छा, अब आखिर में एक एडवाइस यहाँ पर मैं देना चाहूँगा गवर्नमेंट को, bangladesh की भी गवर्नमेंट को और इंडियन गवर्नमेंट को भी। आपने देख लिया, टका रुपी ट्रेड करके देख लिया, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, लोग इसको बाय नहीं कर रहे, लोग इसमें इंटरेस्टेड ही नहीं है और फ्यूचर में भी हमें नज़र नहीं आ रहा कि कोई सिग्निफिकेंट किस्म की चीज़ें यहाँ पर होंगी और कोई इतना ज़्यादा पेस यहाँ पर पकड़ेगी ये जो नया आपने प्रोग्राम शुरू किया हुआ है डॉलर के ऊपर अपनी डिपेंडेंस कम करने के हवाले से। लेकिन अगर आप एक चीज़ कर देना तो बहुत ज़बरदस्त किस्म का रेस्पॉन्स आपको नज़र आ सकता है, और वो चीज़ ये है कि इसमें से रुपी निकाल दें आप, Indian rupee, और ट्रेड आप करें bangladeshi टका के अंदर। bangladeshi टका में यानी इंडियन जो एक्सपोर्टर्स हैं उसको भी bangladeshi टका में पेमेंट करने का ऑप्शन होना चाहिए bangladeshi इंपोर्टर्स को, और जो bangladesh वहाँ से चीज़ें मंगवाता है वो भी अगर bangladesh टका से मंगवाए, एक ही करेंसी होनी चाहिए, यानी डॉलर की जगह पे आप bangladeshi टका को इस्तेमाल करें। 14 बिलियन डॉलर जितना की भी यहाँ आपका बायलैटरल ट्रेड है, इसमें अगर आप टका इस्तेमाल करते हैं, अगर India इस पर एग्री होता है, तो फिर आपको यहाँ ज़बरदस्त किस्म का रेस्पॉन्स मिल सकता है bangladesh के अंदर से। और आपका वो जो ऑब्जेक्टिव है कि हमारी डॉलर के ऊपर डिपेंडेंस नहीं होनी चाहिए बायलैटरल ट्रेड के अंदर, तो वो वाला ऑब्जेक्टिव भी आपका हासिल हो जाएगा। और ये जो फाइनेंशियल एक्सप्रेस की स्टोरी है उसी के अंदर bangladeshi माहिरीन के हवाले से फाइनेंशियल एक्सप्रेस वाले रिपोर्ट कर रहे हैं कि if Bangladeshi importers are allowed to import in taka to the tune of its exports to India and Indian business communities accept it, then Indian importers will be able to clear their payments in taka. So now we want, uh, Bangladeshi taka to be used in the trade. If it happens, you will see a completely reverse picture of the trading. Mr. Ahmad, also chairman of Nethol Motors Limited, shows the way of breakthrough in the sluggishness.
And I completely agree with him ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फीचर होगा bangladeshi traders के लिए भी और India के भी ट्रेडर्स के लिए, बुरी बात नहीं होगी ये। अच्छा, कम से कम ये India कर सकता है, कम से कम कि जितना bangladesh इनको एक्सपोर्ट करता है ना उतने का टका ये अलाउड करते हैं। अगर दो अरब डॉलर की bangladesh की एक्सपोर्ट है तो दो अरब डॉलर का टका एग्रीमेंट कर देंगे, टका यूज़ हो सकता है दो अरब डॉलर जितना, इतना ही कर दें तो भी मेरे ख्याल से ये बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट लेकर आएगी चीज़ दोनों मुल्कों के बायलैटरल ट्रेड के ऊपर, और डॉलर के ऊपर भी दोनों मुल्कों का जो इन्हिसार है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो सकता है।